नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। सिर्फ तीन बातें इस वीडियो में करने वाला हूं कि China का प्रॉब्लम क्या है, हर बार border dispute क्यों होता रहता है, पूरा विश्लेषण इसका होगा। दूसरा, WHO China का पीआर एजेंसी की तरह काम कर रहा है, जैसे कि सरकार के लिए मीडिया काम करता है उस तरह से, क्यों, कुछ फैक्ट के साथ बात करूंगा। Boycott Chinese product का जो शगुफा है वो फिर से शुरू हो गया, लेकिन कुछ ऐसे फैक्ट्स हैं जो मैं आपको बताऊंगा और आपकी आंखें की आंखें खुली रह जाएंगी। अगर आपको स्वदेशी पर, आत्मनिर्भर भारत पर वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में यस लिख करके बताइए और आने वाले वक्त में बहुत जल्द वीडियो आपको मिल जाएगी। वीडियो का मैं एम रखता हूं लाइक का मात्र 3335 लाइक, देखते हैं अचीव कर पाते नहीं कर पाते, लेकिन कमेंट जरूर कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, शो शुरू करते हैं, राइट न्यूज एनालिसिस। बीते चार साल में दोनों देशों के बीच तनाव जारी है। भारत और China के हजारों सैनिक अक्साई चीन में स्थित गलवान और पेंगोंग सो झील के इलाके में आमने सामने तैनात हैं। देखिए, गलवान घाटी को लेकर के उस समय जो तनाव बहुत ज्यादा पैदा तब हो जाता है जब भारत ने यह आरोप लगाया कि गलवान घाटी के किनारे China की जो सेना है उसने कुछ टेंट लगा दिए हैं। अब गलवान घाटी लद्दाख और अक्साई चीन के बीच भारत और China के सीमा के नजदीक स्थित है। यहां पर वास्तविक नियंत्रण रेखा LAC अक्साई चीन को भारत से अलग करती है। सारा डिस्प्यूट इसको लेकर के वीडियो में आगे बात करूंगा। यह घाटी China के साउथ शिनजियांग और भारत के लद्दाख तक फैली हुई है। अब इसके बाद भारत ने फौजों की तैनाती बढ़ा दी। दूसरी तरफ China यह आरोप लगा रहा है कि भारत ने गलवान घाटी के पास सुरक्षा संबंधी गैर कानूनी निर्माण कर रहा है। अब भारत और China का इस तरह से एक दूसरे से उलझना कोई बहुत बड़ी बात और नई बात नहीं है। दोनों बार-बार अलग-अलग इलाकों में इसी तरह विवादों में उलझे रहते हैं। इन विवादों के पीछे का असली कारण और वजह समझने की कोशिश करें तो इन पांच पॉइंट्स में मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए, भारत और China के साथ 3488 किलोमीटर लंबी सीमा को साझा करता है। यह सीमा जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, Sikkim और अरुणाचल प्रदेश से होकर के गुजरती है। यह तीन सेक्टर में विभाजित है, बटी हुई है, डिवाइडेड है। देखिए, वेस्टर्न सेक्टर में जाएंगे यानी कि Jammu and Kashmir, middle sector में यानी कि हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, और साथ ही जो ईस्टर्न सेक्टर यानी कि Sikkim और अरुणाचल प्रदेश में यह विभाजित है, डिवाइडेड है। दोनों देशों के बीच अभी तक पूरी तरह से सीमांकन नहीं हो पाया है।
क्योंकि कई क्षेत्र को लेकर के दोनों के बीच आपसी सीमा का विवाद है, लैंड डिस्प्यूट है, बॉर्डर डिस्प्यूट है। दूसरी बात, वेस्टर्न सेक्टर में अक्साई चीन पर भारत अपना दावा करता है, जो फिलहाल चीन के कब्जे में है। देखिए, भारत के साथ आप सभी को पता है 1962 के युद्ध के दौरान चीन ने इस पूरे इलाके को अपने कब्जे में ले लिया था। तीसरी बात, चीन पूर्वी सेक्टर में अरुणाचल प्रदेश पर अपना दावा करता रहा है और आज भी करता है। ये China साफ तौर पे यह कहता है कि ये दक्षिणी तिब्बत का जो हिस्सा है वो China तिब्बत और अरुणाचल प्रदेश के बीच की मैकमोहन रेखा को भी नहीं मानता है। वो साफ तौर पे कहता है कि 1914 में जब अंग्रेजों ने भारत और तिब्बत में के जो रिप्रेजेंटेटिव्स ने जो एग्रीमेंट किया था, तब वो वहां पर मौजूद नहीं था, तो वो मानेंगे ही नहीं, नल एंड वॉइड एग्रीमेंट था, हम नहीं मानेंगे उस चीज को। तो इसको लेकर डिस्प्यूट बार बार हर बार होता रहता है। China और अरुणाचल प्रदेश में मैकमोहन रेखा को नहीं मानता, अक्साई चीन पर भारत के दावे को खारिज करता है। सारी कहानी यहां पे आके अटक जाती है और लैंड डिस्प्यूट और पूरा ही मामला सामने खड़ा हो जाता है। वहां की तरफ से सेना, यहां की तरफ से सेना आती है और विवाद शुरू हो जाता है। कुछ इन इलाकों में है विवाद। Line of actual control LAC पर कई ग्लेशियर, बर्फ के रेगिस्तान, पहाड़ और नदियां पड़ती हैं। इनके साथ लगने वाले कुछ इलाकों में अक्सर भारत और China के सैनिकों के बीच तनाव बढ़ता है। पैंगोंग त्सो झील, इस झील का 45 किलोमीटर क्षेत्र भारत में पड़ता है, जबकि 90 किलोमीटर क्षेत्र चीन में आता है। पश्चिमी सेक्टर में China की ओर से वायलेशन के एक तिहाई मामले इसी झील के आसपास होते हैं। दूसरी बात, जो गलवान घाटी है वो भी एक विवादित डिस्प्यूटेड क्षेत्र है, अक्साई चीन में पड़ती है और भारत और चीन की जो सीमा के नजदीक स्थित है। LAC अक्साई चीन को भारत से अलग करती है। 1962 की जंग के दौरान भी गालवन नदी का यह क्षेत्र जंग का प्रमुख केंद्र था। 2017 में आप सभी को याद होगा कि Doklam विवाद, Doklam को लेकर के भारत और China के बीच जमकर के विवाद हुआ था। जब पठारी क्षेत्र Doklam में China की सड़क बनाने की कोशिश का जब विरोध किया था तो बाद में मामला करीब दो महीने बाद बातचीत के स्तर से सुलझाया गया था। गर्मा गर्मी गहमा गहमी थी उस समय। Doklam मुख्य रूप से China और Bhutan के बीच का विवाद है, लेकिन Sikkim बॉर्डर के नजदीक ही पड़ता है, जो Bhutan और China दोनों इस इलाके पर अपना अपना दावा करते हैं। भारत Bhutan के दावे का समर्थन करता है, उसके भी वजह है, मैंने हर बार अपनी वीडियो में बताया है। अगले वीडियो पर जाने से पहले अब बात करते हैं अपने स्पॉन्सरशिप। इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है परवरिश ऐप ने। इस ऐप को टीचर्स प्लेटफॉर्म बना करके अपनी स्टूडेंट्स के लिए, बच्चों के लिए क्लासेस करा सकते हैं। उसमें रियल टाइम नोटिसेस भी दे, दे सकते हैं, टेस्ट भी करा सकते हैं, असाइनमेंट्स भी दे सकते हैं। और साथ ही अगर कोई स्टूडेंट्स इस ऐप को एक्सेस भी करना चाहे अपनी तरफ से, तो उसको एक से लेकर के बारहवीं क्लास तक की एनसीईआरटी किताब मिल जाएंगी, कुछ ऐसे उसको कोर्सेज मिल जाएंगे जो उसकी स्किल्स को नरिश अप करने वाले हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर के आप देख सकते हैं। क्या China के पूरी तरह से कंट्रोल में आ चुका है WHO?
या फिर मैं यूं कहूं कि WHO China की पीआर एजेंसी की तरह काम कर रहा है। देखिए, समझने की कोशिश कीजिएगा कि वुहान प्रांत से निकला वायरस चीनी या वुहान वायरस क्यों नहीं कहलाया गया, क्योंकि नामांकरण मैं और आप नहीं करते, वो WHO करता है। उसको नाम दिया गया कोविड नाइनटीन और अफ्रीका के जीका जंगल से फैला वायरस जीका कहलाया। इबोला नदी से पैदा हुआ जो वायरस था वो इबोला वायरस के नाम से जाना गया। क्यों? क्योंकि WHO ने इसका नामांकरण किया था। देखिए, विश्व स्वास्थ्य संगठन 2017 से देखा जाए तो China की तरफदारी में जुटा हुआ है। इसके पीछे कारण यह है कि जो डीजी ट्रोडोस हैं वो जिनपिंग के रहमो करम पर इस पद पर पहुंच चुके हैं। कई सारी रिपोर्ट्स हैं, इसको लेके बात होती रहती है। WHO की भूमिका पर सवाल उठाना लाजमी है। इन पांच पॉइंट के जरिए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं। देखिए, WHO ने कहा था कि कोविड आदमी से आदमी में नहीं फैलता है। ना कोई एडवाइजरी जारी की गई थी कि लोग वुहान में आने में एहतियात बरतें। दूसरी बात यह समझिए कि 11 फरवरी को WHO ने इसे कोविड 19 का नाम दिया था। तब तक 44 देश इसके संक्रमण की चपेट में आ चुके थे। पूरे सत्तावन दिन तक चीनी वायरस ने दुनिया के उनहत्तर देशों में 4000 से ज्यादा लोगों की जान ले ली थी। तब जाकर के WHO ने 11 मार्च को इसे वैश्विक महामारी घोषित किया था। और फैक्ट तो यह है कि शुरुआती 41 संक्रमित लोगों में से 13 तो कभी भी प्रचारित सी फूड बाजार में गए गए नहीं थे, यानी कि सी फूड और चमगादड़ों को कोरोना फैलाने की थ्योरी प्रमाणिक ना होकर के एक कहूं तो एक तरीके से इसको सुस्थापित किया गया है। ताइवान ने 31 दिसंबर 2018 को वुहान वायरस के बायोलॉजिकल हथियार होने का एक इशारा WHO को दिया था। इस बात को उन्होंने एक लेटर भेज करके बताया कि यह बीमारी आदमी से आदमी में फैलती है और उनके पास इसके पुख्ता सबूत भी हैं। ताइवान ने इस बीमारी को तुरंत कंट्रोल कर लिया और अपने देश के अंदर इसको फैलने नहीं दिया था। अगर WHO पहले से ही ताइवान की बात को मान लेता तो हालत आज ऐसे नहीं होते जैसे हमें और आज आपको दिखाई दे रहे हैं। चौथा पॉइंट, आईसीएमआर चाहता है कि हॉस्पिटल में हुई साधारण मौतों को भी कोरोना से जुड़ी हुई मौतों को बताया जाए। देखिए, ये जो गाइडलाइन है वो 10 मई 2020 को जारी की गई थी और उसके बाद से ही अचानक आप देखेंगे जो मौतों का जो आंकड़ा है उसमें एक लंबा सा एक बहुत बड़ा हाइक आपको देखने को मिलेगा। कोई व्यक्ति किसी भी बीमारी के चलते मर जाए, हॉस्पिटल पहुंच जाए तो कोविड नाइनटीन आपको करार दिया जाएगा, क्योंकि डाटा आपको दिखाना है तो डाटा बहुत हाइक पे जा रहा है। अमेरिका आप देखेंगे तो वहां लाखों लोगों की संख्या में है और रशिया में देखेंगे तो वहां 4000 भी नहीं है। अगर आपको निमोनिया के सिम्टम्स दिखाई देंगे तो डॉक्टर आपको कोरोना पॉजिटिव बताएगा। दूसरी तरफ तो कुछ रिपोर्ट मैंने यहां तक पढ़ी है कि अगर कोई व्यक्ति हॉस्पिटल जाता है, कुछ साधारण उसको किसी तरह के सिम्टम्स होते हैं, उसका सैंपल सीधे कोविड नाइनटीन के लिए लैब में भेजा, भेजा जाएगा और इसी दरमियान अगर उस व्यक्ति की मौत हो जाती है तो उसे भी कोविड 19 पॉजिटिव की कैटेगरी में रखा जाएगा, भले ही सैंपल कोविड 19 नेगेटिव क्यों ना हो। तो ये कुछ तरह के चेंजेस WHO ने किए हैं। सवाल आपके मन में ये आएगा कि क्या वाकई WHO China के सिकंजे में है? America, England, Japan, Germany, Australia, France और इस संगठन के परिचालन का 60 फ़ीसद धन देते हैं, उपलब्ध कराते हैं। 2019 में इसका बजट तकरीबन पैंतालीस हजार करोड़ था, जिसमें अकेले अमेरिका का योगदान 4150 करोड़ रुपए था। China ने 2019 में 8.6 करोड़ डॉलर का चंदा दिया था, जो उसके पिछले दान से करीब 52 फीसद ज्यादा है। हालाँकि अमेरिका के बाद इंग्लैंड, जर्मनी, जापान बड़े दानदाता हैं, लेकिन China भी अपना चंदा जिस तेजी से बढ़ा रहा है, उसने WHO पर उसकी पकड़ को मजबूत कर लिया है। ऐसा कहना गलत नहीं होगा। अगर मैं गलत हूं तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा, समझने की कोशिश करेंगे। अब आते हैं लास्ट पड़ाव की तरफ, boycott Chinese product. ये जो लिस्ट देखिए एक बारी, दो से तीन एप्लीकेशन को आप अनइंस्टॉल कर देंगे और कहेंगे कि हम China की इकोनॉमी को जड़ से हिला करके रख देंगे, तो ये बात नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। देखिए, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि 90 प्लस कंपनियों के जो नाम अपने स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, अगर आप इनमें से किसी भी एक कंपनी कोई प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं या आपके सुविधा अनुसार है इसीलिए आप इसका boycott नहीं करेंगे, तो आपके द्वारा इस्तेमाल किया गया एक भी service, एक भी प्रोडक्ट, वो पैसा China भेज देगा। पांच पॉइंट में कुछ फैक्ट मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं। पहला, 2011 में भारत में विदेशी निवेश करने वाले देशों में China का जो पोजीशन थी वो थर्टी फिफ्थ थी, 2014 में 28 हो गई। अब तक कोई नया डाटा नहीं आया है, लेकिन कुछ रिपोर्ट्स की अगर बात माने तो टॉप 10 में अब China आ चुका है India में। सेकंड पॉइंट, फिक्की की एक रिपोर्ट बताती है कि China का जो सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट है वो ऑटोमोबाइल सेक्टर में है, 40% जो नया निवेश चीनी निवेश है। पावर सेक्टर में 7% है, कंस्ट्रक्शन और रियल एस्टेट में 5% है, service सेक्टर में 4% निवेश के चलते इन क्षेत्रों में चीनी निवेश सबसे ज्यादा है। जो कंज्यूमर जो Products हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, फार्मा और स्टील उत्पादन जैसे क्षेत्रों में चीन का जो निवेश है भारत में लगातार दिन दुगनी रात चौगनी बढ़ता जा रहा है। तीसरी बात, देश के 30 बड़ी यूनिकॉर्न कंपनियों में से 18 कंपनियों में China का इन्वेस्टमेंट है। चीन ने भारत के किस राज्य में सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट किया है तो वो राज्य निकल के आता है गुजरात। वहां पर China का अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट है। ब्रुकिंग्स India के स्टडी के मुताबिक भारत में China द्वारा मौजूद वक्त में प्लान्ड इन्वेस्टमेंट कम से कम 26 बिलियन डॉलर का है। करीब 15 बिलियन डॉलर का निवेश चीन की कंपनियों द्वारा निवेश योजना में है।
पांचवा पॉइंट, China की कंपनियों का अगला लक्ष्य अब तक 57.5 करोड़ डॉलर का निवेश जो कि इलेक्ट्रॉनिक वाहन में है। चीन की अब जो कंपनी है वो इलेक्ट्रॉनिक बस ले, लेके आने वाली है। वॉल्वो और एमजी हेक्टर के जरिए China भारत के ऑटोमोबाइल बाजार में दखल बढ़ाने जा रहा है। ऐसे में डिजिटल India पर China का नियंत्रण भारत को पेचीदा मुकाम पर ले गया है। और आपसे मैं सीधा और सरल भाषा में सवाल पूछता हूं, अगर आपको boycott करना ही है तो ये लिस्ट देखिए और सोचिए कि आप कितने तैयार हैं। देशभक्त बनने के लिए दो चार एप्लीकेशन को install करके boycott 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 अगर आप करेंगे तो इससे आपको टैग देशभक्ति का नहीं मिलेगा, देशभक्त का नहीं मिलेगा, देश भटक का मिलेगा। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा INI NEWS INDIA की जर्नलिज्म को सपोर्ट करने के लिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पेट्रियन और यूट्यूब मेंबरशिप ले सकते हैं और चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated. सत्यमेव जयते। नमस्कार।